Hello guys, this side Nikki और आप देख रहे हैं अपने YouTube channel I Q students point. So guys, last जो हमारा टॉपिक था वो थी कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ political theory. आज की क्लास में हम राजनीतिक सिद्धांत की जो कार्य क्षेत्र हैं वो कंटिन्यू करेंगे। देखो, कार्य क्षेत्र को समझने से पहले ना, जैसे मैंने आपको पिछले क्लास में ही बताया कि हर एक चीज़ के पीछे ना कोई ना कोई कहानी होती है। अब अगर Pol Science बनी तो उसके पीछे भी कहानी, जो कि हम सुकरात की पढ़ते हैं, पर इसके जो और टॉपिक्स बने ना, जैसे इसके कार्य क्षेत्र, इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स, इसकी आइडेंटिटीज़ क्या हैं, वो सारी चीज़ें बनने में भी कहानी थी। अब वो ये कि political theory, राजनीतिक सिद्धांत को मानने वाले बहुत सारे लोग बन गए। एग्जाम्पल उदारवादी, मार्क्सवादी या फिर हमारे नारीवादी। उदारवादी वो लोग होते हैं जो कि सिर्फ तीन चीज़ों की डिमांड करते हैं, right to life, right to property और राइट टू लिबर्टी। मार्क्सवादी जो होते हैं वो मार्क्सिस्ट के तौर पे एक कैपिटलिज्म आपने सुना होगा, मार्क्सिस्ट थ्योरी आपने सुनी होगी, वो सिर्फ पैसे की डिमांड करते हैं कि पैसा होना चाहिए और कुछ भी नहीं। और नारीवादी जो हैं वो फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव रखते हैं, वो औरतों के लिए बात करते हैं, ठीक है। इसी तरीके से इन सब लोगों ने ना अपने अपने अकॉर्डिंग politics को समझा और इसके कार्य क्षेत्र बता दिए। जैसे पहला है राज्य का अध्ययन। प्राचीन काल से ही राज्य की उत्पत्ति, प्रकृति और कार्य क्षेत्र पर विचार होता रहा। पुराने टाइम से, प्राचीन काल से उसके नेचर पे वो किस तरीके से आया, क्या हुआ, कौन लेकर आया, उस पर विचार विमर्श होते रहे। राज्य की उत्पत्ति कैसे हुई ये वाली बात नहीं समझ आई आज तक किसी को। तो ये बोला गया कि एक इंसान ने फैमिली बनाई, फैमिली समाज बना, समाज से स्टेट बना, फिर कंट्री बनी, ठीक है। वो स्टेट राज्य जो है, अगर हम नॉर्मल भाषा में बोले तो, बट राज्य इन politics कंट्री को बोला जाता है, ठीक है, स्टेट को नहीं बोला जाता, ये बात आप याद रखिएगा। कहीं पर भी राज्य का इस्तेमाल हो रहा है तो वो कंट्री है इन Pol Science. नगर राज्य लिखा हुआ है तो वो स्टेट है उस कंट्री की। एग्जाम्पल राज्य है इंडिया, नगर राज्य इंडिया की दिल्ली, यूपी, केरला, बिहार, ये सब कुछ, ठीक है। दूसरा सरकार का अध्ययन। अब गवर्नमेंट समझना कि यार कैसे, अब ऐसा तो नहीं था ना कि यहाँ पर जैसे अब इस टाइम प्राइम मिनिस्टर हैं, प्रेसिडेंट हैं, है ना, कैबिनेट है, तो वैसा उस टाइम नहीं था। उस टाइम पे तो राजा, मंत्री, चोर और वो सिपाही वाला जो गेम आप खेलते हो वो चलता था कि जी राजा हैं, उनके मंत्री हैं, चोर को पता लगा, पता लगाना उनके सिपाहियों का काम होता था, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। जनता की देखरेख के लिए राजा काम करता था, उससे भी ज़्यादा उसका मंत्री हैंडल करता था सारी चीज़ें। ये था वहाँ का टाइम। शक्ति का अध्ययन, सेम वही वाली चीज़ कि पावर डिवाइड हुई, हुई हुई थी।
पॉलिटिकल एक्टर्स जो थे हमारे, जितने भी कैरेक्टर थे पॉलिटिकल, लाइक राजा, मंत्री, सिपाही या उसमें काम करने वाले और लोग, राजा की उसमें शासन में काम करने वाले और लोग, सभी सभी लोगों का यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि एक अपना अपना पावर थी, सब अपने अपने अकॉर्डिंग काम हैंडल करते थे। चौथा, मानवीय व्यवहार का अध्ययन, human behaviour is very important. हर चीज़ के लिए ह्यूमन बिहेवियर ज़रूरी होता है। जितने भी फिलोसफर्स रह चुके हैं उन सबने यही बोला कि यदि राजा अपना कर्तव्य समझे, रिस्पॉन्सिबिलिटी समझे जनता के लिए, तो शायद उसका जो नगर राज्य है वो बहुत डेवलप हो जाए, है ना। और जो डेवलप थे ऑलरेडी उनके लिए और भी ज़्यादा डेवलपमेंट की ज़रूरत थी। ऐसा तो नहीं है कि आप अब जैसे मान लो आपके पास बहुत पैसा है, आपके पास भी छोड़ो, एग्जाम्पल हम अंबानी को ले लेते हैं, बिल गेट को ले लेते हैं, इनके पास तो बहुत पैसा है ना, सब कुछ है, पर फिर भी रुक के बैठे बैठे एक जगह नहीं ना, कर रहे हैं आगे, करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं। वही वाली चीज़ यहाँ पर है। नीति निर्माण प्रक्रिया का अध्ययन, नीति होती है पॉलिसीज़, निर्माण मतलब बनाना, तो नीति सॉरी पॉलिसी मेकिंग प्रोसेस जो था उसका भी बहुत ध्यान रखा जाता था कि उसको समझने की कोशिश की जाती थी, पॉलिटिकल के politics के बिहाफ पर उसको किस तरीके से समझना है, किसके लिए कौन सी नीति बनानी है, क्यों बनानी है, कैसे बनानी है, वो सारी चीज़ें, ठीक है। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का अध्ययन, जिसको बोलेंगे इंटरनेशनल रिलेशंस, ठीक है। मैं आपको इंग्लिश में साथ में बता रही हूँ, आप लिख सकते हैं इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स। तो इंटरनेशनल रिलेशंस राष्ट्र राज्य, गैर राज्य, नगर राज्य आपस में समझने। अब जैसे एग्जाम्पल है India, Pakistan, Afghanistan, Russia, China, Japan, Thailand, Bhutan, Nepal, बहुत सारी जगहें हैं। पाकिस्तान से हमारे संबंध कितने ही ख़राब क्यों ना हो, लेकिन फिर भी पाकिस्तानी कपड़े, पाकिस्तानी मेकअप, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर है, इंडिया की बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर हैं। तो क्यों है? अगर संबंध इतने ही ख़राब हैं तो ये चीज़ें वहाँ कैसे पहुँच रही हैं, वहाँ की यहाँ कैसे आ रही हैं? संबंध ख़राब होने का मतलब ये नहीं होता है कि हम अपनी फाइनेंशियली या इकोनॉमिकली या फिर हमारी politics को छोड़ के एक सोशली जो एनवायरनमेंट है या फ्रेंडशिप है वो ख़त्म कर लें। पाकिस्तान के बॉर्डर से बस जाती है, इंडिया से लोग बैठ के जाते हैं, ज़रूरी नहीं आप प्लेन से ही जाओ, बहुत सारी चीज़ें हैं, जाते हैं ना, बॉर्डर खुलता है ना। अब आप इतना ही बोल रहे हो कि पाकिस्तानी जहरीले हैं, इंडियन जहरीले हैं, ऐसा नहीं है। गवर्नमेंट आप, आपस में बनाकर रखती है, क्योंकि कहते हैं ना कि कड़वे नीम से भी पाला पड़ जाता है, कभी-कभी ऐसी सिचुएशंस पड़ जाती हैं, तो वो वाली चीज़ यहाँ पर डिस्क्राइब करती है, इसलिए इंटरनेशनल रिलेशंस बेटर होने चाहिए। क्षेत्रीय सहयोग संगठन का अध्ययन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्षेत्रीय सहयोग संगठन हमारे मतलब ये कि आपस का, कि भाई अगर अब देखो जैसे कि अभी रिसेंटली हम एग्जांपल ले लेते हैं, इसराइल और गाज़ा की वॉर चल रही है। उस वॉर में एक बहुत कॉमन बात है, अभी कुछ टाइम से, कुछ एक डेढ़ हफ्ते से नरेंद्र मोदी जी इसराइल के राष्ट्रपति महबूब या हाँ महबूब है उनका नाम, पूरा नाम याद नहीं आ रहा। और जो इसराइल, सॉरी सॉरी फ़िलिस्तीन के, सॉरी फ़िलिस्तीन के जो राष्ट्रपति हैं उनसे रेगुलर बातचीत कर रहे हैं कि किस तरीके से शांति बनाई जा सके, किस तरीके से इसको रोका जा सकता है। ठीक है, उसी तरीके से उन्होंने जो हमारे राजदूत हैं अम्बेसी के जो अध्यक्ष हैं, उन्होंने इसराइल से बात करी, इसराइल के हेड से बात करी कि किस तरीके से इंडिया एक बिचौलिए के तौर पे काम नहीं करना चाहता, बट अक्टूबर से अक्टूबर आ गया, एक साल हो गया वहाँ पर जो वॉर चल रही है उसकी वजह से क्या आम जनता मर रही है, यूथ ख़त्म हो गया, बच्चे ख़त्म हो गए, फिर उसके बाद बम पे बम फेंके जा रहे हैं। उसके अलावा अभी रिसेंटली पोलियो के बम फेंके हैं वहाँ पे, उसके बाद भी रोकी नहीं गई वॉर। तो उसके लिए इंडिया ने अब कदम उठाया, जबकि जब वॉर शुरू हुई थी उसके दो तीन महीने बाद ही इंडिया ने नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट वाली चीज़ चला दी थी। जब इंडिया ने आज़ादी के वक्त चलाया था वही सेम चीज़ अब भी करी। क्यों? क्योंकि फ़िलिस्तीन से और इसराइल से दोनों से ही इंडिया के संबंध बहुत अच्छे हैं। वही ऊपर वाली बात, इंटरनेशनल रिलेशंस, अब दोनों से ही नहीं बिगाड़ सकते ना, तो किसी एक की तरफ भी नहीं बोलना चाहिए, दोनों की तरफ बोलना चाहिए और जो हक की बात हो वो बोलनी चाहिए। तो नरेंद्र मोदी जी जो बात कर रहे हैं फ़िलिस्तीन के हेड से या इसराइल के हेड से, वो दोनों ही बहुत बेटर बात है। उसको मानना ना मानना वो उन लोगों की मर्ज़ी है, पर हम तो अपनी तरफ से कोशिश कर सकते हैं। हम इन द सेंस बाकी जो गवर्नमेंट है, बाकी कंट्रीज़ की गवर्नमेंट है, वो सब। तो क्षेत्रीय सहयोग संगठन का अध्ययन यही होता है कि फ़िलिस्तीन को उम्मीद थी कि मुस्लिम कंट्रीज़ उसकी हेल्प करेगी, मैक्सिमम मुस्लिम कंट्रीज़ ने नहीं करी। बहुत वक्त बाद जाकर यूनाइटेड नेशन में कोर्ट में साउथ अफ्रीका ने एप्लीकेशन डाली, साउथ अफ्रीका ने केस डाला कि जी ये सब कुछ रुकवाओ, बंद करो। क्यों? तो जिससे उम्मीद थी वो नहीं। तो क्षेत्रीय सहयोग ये होते हैं, ठीक है, क्षेत्रीय सहयोग कि आपस के जो क्षेत्र है ना उनसे सहयोग बनाकर रखना बहुत ज़रूरी होता है कि कल को अगर हम पे भी बुरा वक्त पड़े तो ये लोग हमारी मदद कर सकें। नेक्स्ट है नारीवाद का अध्ययन। भाई नारीवाद पर्सपेक्टिव इज़ मैंडेटरी, आपको politics में नारीवाद तो मिलेगा ही मिलेगा। नारीवाद की शुरुआत जो है सेवनटीन सेंचुरी में मैरी वॉलस्टनक्राफ्ट ने करी थी इंडिया पे, वो सॉरी ओवरऑल यूनिवर्स, ठीक है। मैरी वॉलस्टनक्राफ्ट आप आगे के सालों में पढ़ोगे, बहुत मतलब एक बहुत ऐसी लेडी जिसने अपनी लाइफ सब ख़त्म कर दी लोगों को, औरतों को इंसाफ दिलाने के लिए। अब भाई उस टाइम पे औरतों की हालत भी बहुत ख़राब थी, उसूलन तो ये वाली बात बिल्कुल ठीक थी। इसके अलावा एक चीज़ जनरल नॉलेज के बिहाफ पे याद रखना, Indian mother of feminist Pandita Ramabai कहलाती हैं, ठीक है। तो politics के अंदर नारीवादी पर्सपेक्टिव तो बहुत ज़रूरी है, वो इतना ज़्यादा कि ये ना एक हद या दायरे में रहकर बात नहीं करते हैं। इनका कहना है स्पेशली ब्लैक विमेंस को इक्वालिटी दो, क्योंकि ब्लैक्स के साथ शुरू से ही बहुत बुरा होता आया अमेरिका में। फिर अमेरिका की जो वाइट विमेंस थी उनके साथ भी बहुत बुरा होता आया। उनको political, social, economical, cultural, religious कोई राइट नहीं थे। जो वो चलती थी, पैदा हो गई तो बाप भाई की मर्ज़ी से, शादी हो गई पति की मर्ज़ी से, पति मर गया बेटा है बेटे की मर्ज़ी से, और वो खुद निकलनी तो कोई दिक्कत नहीं है। वो ऐसा प्रोसेस रहा है, ठीक है। अब आ जाओ राजनीतिक सिद्धांत के महत्व पर, इम्पोर्टेंस, वैल्यू, ज्ञान का सरलीकरण, भाई नॉलेज मिलती है इससे। दूसरा, नए शोध, जो नए नए शोध हैं उनके बारे में पता लगता है, अन्वेषकों के लिए लाभदायक होता है, स्वायत्त अनुशासन के रूप में एक डिसिप्लिन वाला जो है एक रोल अदा करता है, ठीक है। शासन प्रणाली एवं शासकों को औचित्यपूर्णता प्रदान करता है, ठीक है। शासन प्रणाली मतलब गवर्नमेंट को और जो हमारे गवर्नमेंट में ऑफिसर्स हैं जो भी जनता के लिए काम करते हैं उन सबको इस चीज़ का हक देता है कि वो हम लोगों के लिए काम करें। राजनीतिक सिद्धांत के अलग-अलग दृष्टिकोण जो हैं वो आपको पढ़ने हैं, वो जो है आपके वैसे तो नेक्स्ट यूनिट में है, बट मैं आपको यहाँ पे मोटा-मोटा समझा देती हूँ इस तरीके से कि हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव कि भाई जी सुकरात के टाइम से politics चलती आ रही है, ठीक है, उसको प्लेटो ने कंटिन्यू करा, अरस्तु ने कंटिन्यू करा, फिर हमारे मैकियावली ने करा, ओ अलेक्जेंडर ने करा, फिर मैकियावली ने करा, ये सारी चीज़ें, ठीक है। इसके अलावा जो आप इसमें नारीवादी पर्सपेक्टिव पढ़ोगे उसमें विमेंस का पढ़ोगे। ऐसा नहीं है कि विमेंस के पर्सपेक्टिव के लिए सिर्फ औरतों ने ही आवाज़ उठाई थी, फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव को मानने वाले बहुत सारे मेल फिलोसफर्स भी थे, ठीक है, और बहुत जाने माने, बहुत जाने माने, जिनकी बुक बहुत फेमस है, जो उन्होंने बुक अपनी लिखी है। इसके अलावा जो आप पढ़ोगे उदारवादी पर्सपेक्टिव, उदारवादी दृष्टिकोण जो तीन चीज़ों की मांग करते हैं, अगेन वही राइट टू लाइफ, प्रॉपर्टी और लिबर्टी। मार्क्सिस्ट पर्सपेक्टिव जो पैसे की मांग करते हैं। इसके अलावा दो तीन और हैं, अगर आपके सिलेबस में है तो आप पढ़ोगे, नेक्स्ट क्लास में वो मैं आपको बता दूंगी। सो, आपकी जो फर्स्ट यूनिट है वो यहाँ पर ख़त्म हो चुकी है। नेक्स्ट यूनिट हम कंटिन्यू करते हैं और उसमें आपके जो भी दृष्टिकोण हैं उनको भी कंटिन्यू करेंगे। सो, आज की क्लास में अगर आपको कोई क्वेश्चन, डाउट या सजेशंस हैं तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या Telegram channel पे पूछ सकते हैं। So thanks for the watching and best of luck all.